तो अब हम सीख रहे हैं three of swords. Three of swords में सीधा साधा बड़ा मतलब आप बताइएगा Anjali ji three of swords का कार्ड उठा के कि वो आपको क्या दिखाई दे रहा है, आपको क्या दिखाई दे रहा है इसके अंदर? अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है थ्री ऑफ सोर्ड्स?
थ्री ऑफ सोर्ड्स तो बहुत सैड, दुख का, दुख का कार्ड है कि किसी का हार्ट ब्रेक हुआ है, बहुत ज्यादा किसी अपने ने धोखा दिया है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो थ्री ऑफ सोर्ड्स खतरनाक कार्ड है, ये दिखाता है हार्ट ब्रेक, मतलब रिलेशनशिप में दिखा रहा है तो आपका दिल तोड़ने वाला है कोई भी, जिस व्यक्ति के लिए रिलेशनशिप है। Third party, third party is causing your heart break. Third party भी हो सकती है और जिस बंदे से आप प्रेम करते हो वो भी हो सकता है,
हाँ।
और बहुत बुरी तरह से आपका दिल तोड़। और ये दिल तो सिर्फ दिल दा मामला ये प्रेम में नहीं है, ये दिल दा मामला आपके बिजनेस में भी है। आप बिजनेस कर रहे हो तो आपका दिल टूटेगा।
हम्म।
और ये कई बार वार्न करता है कि हार्ट अटैक्स भी आ सकते हैं,
हम्म।
है ना, जो अगर हेल्थ रिलेटेड है तो हार्ट सर्जरी का ये डिनोट करता है। टोटल बिट्रेयल, मतलब ये थ्री ऑफ सोर्ड्स और टेन ऑफ सोर्ड्स दिखाता है बिट्रेयल, बिट्रेयल का कार्ड है ये। अगर टेन ऑफ सोर्ड्स और थ्री ऑफ सोर्ड्स हो जाए तो फिर तो खतरनाक है, फिर तो आपका बिल्कुल ही टाइम खतरनाक आ गया है, सफरिंग दिखा रहा है लाइफ में। तो ये सोर्ड्स वार्न कर रहा है कि भैया आपकी परसेप्शन जो है, आपका रिलेशनशिप जो है आपको मिजरी कॉज कर रहा है, इसे छोड़ दो। अब जहाँ पकड़े हो, मतलब आप ही किसी चीज़ को पकड़े हो, छोड़ दो उसको। रिवर्स में आता है तो ये दिखाता है कि आप पेन से बाहर निकल, थोड़ा पॉजिटिव हो जाता है कि आपने तकलीफें झेल के आप बाहर आ रहे हो। तो अपराइट से ज़्यादा पॉजिटिव रिवर्स है। वर्स्ट इज ओवर, ये दिखाता है कि जो आपका पेन है अब ख़त्म होने वाला है। तो पास्ट में अगर ये आ जाता है तो कहता है you are recovering from a heart break. आपको सीधा साधा दिख जाता है कि आपका ब्रेकअप होके चुका है। आप सीधा अपने क्लाइंट को बोल सकते हो, पास में आ गया तो अपने क्लाइंट को सीधा बोल दो भैया तेरा अभी ब्रेकअप होके चुका है। और अच्छा ब्रेकअप नहीं हुआ तो तेरा कोई ना कुछ रिलेशनशिप टूटा है या बिजनेस डील टूटी है जिसकी वजह से तू बहुत परेशान या दुखी है। पास में आता है तो ये बिल्कुल क्लियर कट है। प्रेजेंट में आता है तो ये दिखाता है कि भाई हार्ट एक हार्ट एक है, मतलब अंदर से तकलीफ में है तू, तो कोई तेरे को हर्ट कर रहा है या तू खुद हर्ट हो रहा है, किसी, किसी परेशानी में है।
फ्यूचर में आता है तो फ्यूचर में तो फॉर श्योर जो है आपका ब्रेकअप होने वाला है या आपका पार्टनरशिप टूटने वाला है, कुछ ना कुछ आपको तकलीफ आने वाली है इमोशनल, क्योंकि ये सैड सा कार्ड है, ये आपके दिल के टूटने का कार्ड है। आपकी पार्टनर आपकी फ्यूचर में अगर हेल्थ से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछता है तो ये आपको तकलीफ देगा। ये प्रॉपर्टी खरीदूँ या नहीं खरीदूँ तो ये आपको तकलीफ देगी। कई बार बच्चों के लिए आ जाता है कि थ्री ऑफ बच्चा आपका दिल तोड़ेगा। कई बार लोग पूछते हैं ये मेरा बेटा या बहू जो आ रही है सेवा करेगी या नहीं, और थ्री ऑफ सोर्ड्स आ जाता है तो फिर तो मामला गड़बड़ है बहू बेटे का,
हम्म, दुख, दुख मिलेगा उनसे।
दुख मिलेगा <laughs> बेटे बहू से। तो प्रॉपर्टी वगैरह उनके नाम नहीं करना है, ज़्यादा पुत्र मोह में नहीं बहना है, प्रॉपर्टी वगैरह उनके नाम नहीं करनी है। तो कॉशन है, समझदारी से काम लो, इमोशनल मत हो। तो अगर आपको लाइव कोर्स करना है तो मुझे कॉल करें 9111142249।